हेलो एव्रिवन गुड मॉर्निंग नवस्ते वेलकम टू माई न्यू ब्लॉग कैसे हैं आप सब आई हूप आप सब लोग अच्छे से होंगे फ्रेंड और मॉर्निंग का टाइम है ऐसे ही दस साथे दस ग्यारा बचे का टाइम होगा और अपने घर के सारे काम जल्दी कर देजिगा चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लिजेगा वैल आइकन को प्रेस कर दीजिए का इससे नोटिफिकेशन आप लोग को मिले और आप मेरे निव ब्लॉग और वीडियो जो भी में डालती हूं रस भी वगएरा सब कुछ आप देख सकें सो फ्रेंड आज ह तो आज ही चलो नहीं तो कल फिर मेरे पास टाइम नहीं है तो मैंने का ठीक है और जो चीज मैं लेने जा रही हूं मारकेट वह बहुत जरूरी थी और उसकी नीड भी बहुत ज्यादा थी क्योंकि जब हम पहले थे जहां थे रहते थे वहां तो थी हमारे पास में लेकिन ज इतनी दूर लाने में समान खराब भी हो जाता और फिर लेकर के आओ रास्ते में कोई समान खराब हो जाए तो फिर वह सही भी नहीं रहता है फिर हमें नया ही लेना पड़ता है तो हस्बन ने बोला कि जो चीज ज्यादा जरूरी है वो लेके चलते हैं यहां से और जो नही पास में रखनी थी और लेके आये हुए थी तो बस आज भी कुछ ऐसी ही बहुत ज्यादा नीड थी यसी की जो मैं लेने जा रही हो तो आपको लेके चलूंगी में वहां पर जहारी हो तो यहां पर देखे यहां पर आ गई थी और धूप बहुत ज़ादा तेज है और इतनी 122 साल का रिकॉर्ड टूटा है फरवली के महीने में तो अभी बताईए फरवली के स्टार्ट में ठोड़ी वह सर्दी थी और बीच में तो बहुत जादा गर्मी हो गई थी और अभी तो कुछ पूछिए इमत गर्मी तो कुछ बहुत तेज है और कहते हैं आसमान तेज मतला कुछ दो आप गर्मी और बीचाओन बहुत है चा और घूप की रहे FRशी कुछ पता नहीं है तो आप दूर तक देखिए कितनी सारी गृइनरी डिये कितना अच्छा लग घ्रा और धूब घ्याँ थी औह बहूं जारे सब का दोमेशनित्पार। और गर्मी तो ही घर से बहाँ निकलो ने तो बहुत ज़दा गर्मी लगती है बट घर के अंदर पता नहीं चलता है इतना हमें और जब बहाँ निकलते हैं तब समझ में आती है कि हाँ गर्मिया आ चुकी है आप एक बडंदा में आती है बहाँ रहाँ पुकी है ड्याती है बटेवास के अंदर पता नहीं तो है विए ज़दा गर्मी पाल्मी लगती है कि यह बहुत हैं कि शुट्टी के दिन है चुट्टी के दिन तो सभी लोग बाहर निकलते हैं किसी को कुछ काम रहता है तो भीच में ट्रेफिक भी मिल गया ता बहुत जादा पर उसके और कम सकम दस मिनट तक खड़े रहना पड़ा हम लोगों को और आप लोग सोच रहे होंगे गाड़ी में बैठी है फिर भी गर्मी लग रही है तो बता दिया पहले से सो फ्रेंट हम लोग सो रूम पहुच गए हैं अबस सो रूम से जो चीज लेनी थी वहां ले लिए तो यहां पर अच्छी बेकरी की भी थी आइटम थे वाले और केक वगएर आप देखी सकते हैं कितने परेपरे हैं और सुछ तो आप लोग देखिए कितनी अच्छी हैं कुछे मुचे फिछी रखती हैं तो बस मैं काजु कत्ली ले थी और हमने रस्मलाई ले थी और हस्बैंट जी ने परसाद पेड़ा लिये हुए थे उनको प्रसाद पेड़ा बहुत ही अच्छी लगते हैं तो उनने वो लियए थे और बच्यों के लिए आईस क्रीम ले लि तो वो थे और यह सॉप है कुछ यहां पर सुद्ध देशी घी से बनी हुई मिठाईयां मिलती हैं और अच्छी मिठाईयां टेस्टी रहती हैं और बिल्कुल फ्रेस रहती हैं ऐसा नहीं है कि आपको मतलब एक दो तीन चार देन का मिठाई देदें वो नहीं है बहुत ही कि ममा जब जाना तो आइस्क्रीम मिले ले के आना मैं चलो ठीक है तो यहां पर सुईट बगेरा हमने सब पैक करा ली थी और यहां पर मैं थोड़ी सी क्लेप अपनी ले रही थी तो अंकल वेटे होए थे वो देख रहे थे पर बाद में पूछा कि आप वीडियो बना रहे से क्राइबुन कि फिल्र्फ बना थी और यहां ही सोच रहे थी तो यहां ले ले कर वेडिया थे तो दो तीन वार गई मैं सोरूम लेकिन कुछ पसंद ने आया था आई था वार जब गई तो मुझ對 तुरंत कि नौन लोग ले कर के हा गए और एक study table ली है बेटू के लिए study के लिए तो ये है ये husband का भी काम चल जाएगा इसमें और बेटू का भी काम चल जाएगा तो इसके चलते ही ये ये फरनीचर कुछ मुझे लेने थे तो इनकी बहुत जादा नीड थी तो ये मैंने ले लिए हैं कैसे लग रहे हैं बताएगा जरू अच्छे लग रहे हैं तो लाइक जरू कर दीजिगा चैनल में अगर नए है तो सब्सक्राइब कर लेजिगा सो फ्रेंड बस इन ही दो चीज़ों के लिए मैं गई थी मार्केट और बहुत दिनों से जाने का सोच रहे हैं कि बस हास्पेंड के पास मैं टाइम नहीं था ना ऑफिस की बज़े से टाइम नहीं रहता है चुट्टी के दिन ही टाइम था तो आज चली गई लेकर के आ गई अगर नहीं हूं तो यह था मेरा आज का ब्लोग कैसा लागा बताएगा जो अच्छा लागा हूं लाइक कर दीजिए ओके बदो